लोग सभा के स्पीकर आदर्डे श्री ओम बिरला जी राज सभा के उपसभापती श्री हरिवांच जी मानिय सांसत्गाण सभी वरिष्ट जन प्रतिनिदी विशिष्ट अतिधी अन्य सभी महनुभाव और मेरे प्यारे देश वास्यों हर देश की विकास यात्रा में कुछ पल ऐसे आते हैं जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं कुछ तारीखें समय के ललाट पर आज 28 मैं 2023 का ये दीन ऐसा ही शुब अवसर है देश आजहादी के 75 वर्ष होने पर अम्रित महोत्सों बना रहा है इस अम्रित महोत्सों में भारत के लोगों ने साथियों को भारतिय लोकतंत्र के इस स्वनिम ठ्षण की बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों ये सिर्फ एक भवन नहीं है एक सो चालीस करोड भारत वास्यों की आकांशाओं और सपनों का प्रतिमिम्ब है ये विश्व को भारत के द्रड़ संकल्प का संदेश देता हमारे लोगतंत्र का मंदीर है ये नया संसद्भवन योजना को यथार्थ से नीती को निर्मान से इच्छा शक्ती को क्रिया शक्ती से संकल्प को सिद्धी से जोडने वाली एहम कड़ी साबित होगा ये नया भवन हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सपनों को साकार करने का माध्यम बनेगा ये नया भवन आत्म निर्भर भारत के सुर्यो दैका साक्षी बनेगा ये नया भवन बिच्षीज भारत के संकल्पों की सिद्धी होते हुए देखेगा ये नया भवन नूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का भी आदर्श है साध्यो नए रास्तों पर चल कर ही नए प्रतिमान गड़े जाते हैं आज नया भारत नए लक्षत तय कर रहा है नए रास्ते गड़ रहा है नया जोश है नया उमंग है नया सफर है नए सोच है दिशा नहीं है द्रश्टी नहीं है संकल्प नया है विश्वास नया है और आज पूरा विश्वा भारत को भारत के संकल्प की दड़ता को भारत वासियों की प्रकरता को भारतिय जनशक्ति की जीजी विशा को आदर और उम्मीद के भाव से देख रहा है जब भारत आगे बढ़ता है तो विश्वा आगे बढ़ता है संसत का ये नया भावन भारत के विकास से विश्व के विकास का भी आहवान करेगा साथियों आज इस आइतिहासिक अउसर पर कुछ देर पहले संसत की इस नई इमारत में पवित्र सेंगोल की भी स्थापना हुई है महांच चोल साहराज्य में सेंगोल को कर्तव्य पत्का सेवा पत्का राश्ट्र पत्का प्रतीक माना जाता था राजा जी और आदिनम के संतों के मार दर्सन में यही सेंगोल सत्ता के हस्तान तरण का पत्क बना था तमिल नाडू से विशेश तोर पर आये हुए आदिनम के संत आज सुबह संसद भवन में हमें आशिरवाद देने उपस्तित हुए थे मैं उन्हें पुना स्रद्धापुरवक नमन करता हूँ उनके ही मार दर्शन में लोक सभा में यह पवित्र सेंगोल स्थापित हुआ है पिछले दिनों मिडिया में इसके इतिहास से जुड़ी बहुत सारी जानकारी उजागर हुई है मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ लेकिन मैं मानता हूँ यह हमारा सोभाग्य है किस पवित्र सेंगोल को हम उसकी गरिमा लोटा सके है उसकी मान मर्यादा लोटा सके है जब भी इस संसद्धवन में कारवाई शुरू होगी इस एंगोल हम सभी को प्रेणा देता रहेगा साथियों भारत एक लोगतंत्री ग्रास्तर ही नहीं बल्कि लोगतंत्र की जननी भी है मदर अब देमोक्रेसी भी है भारत आच वैश्विक लोगतंत्र का भी बहुत बड़ा आधार है लोगतंत्र हमारे लिए सिर्फ एक व्यवस्ता नहीं एक संस्कार है एक विचार है एक परंपरा है हमारे वेद हमें सभाओं और समित्यों के लोगतंत्रीक आदर सिखाते हैं महाभारत जैसे गरंथों में गणों और गणतंत्रों की ववस्ता का उलेक मिलता है हमने बैशाली जैसे गणतंत्रों को जी कर दिखाया है हमने भगवान बस्वेस्वर के अनुपव मंटपा को अपना गवरो माना है तमिल नाडु में मिला नौसो इस्वी का सिला लेक आज भी हर किसी को हरान कर देता है हमारे लोग हमारा लोगतंतर ही हमारी प्रेणा है हमारा संबीदान ही हमारा संकल्प है इस प्रेणा इस संकल्प की सबसे स्रेष्ट प्रतिनिदी अगर कोई है तो यह हमारी संसद है और यह संसद देश की जिस सम्रिद्ध संस्कृति का प्रतिनिदी तो करती है उसका उद्गोश करती है शेते निपद्य मानस्य शेते निपश्य मानस्य चराती चर्ट भगह चरई वेती चरई वेती चरई वेती कहने का ताथ पर ये जो रुख जाता है उसका भाग्य भी रुख जाता है लेकिन जो चलता रहता है उसी का भाग्य आगे बढ़ता है बुलन्दियों को चुपता है और इसलिए चलते रहो चलते रहो गुलामे के बाद हमारे भारत में बहुत कुछ खोकर अपनी नई यात्रा शुरू की थी वो यात्रा कितने ही उतार चड़ाओं से होते हुए कितनी ही चुनोतियों को पार करते हुए आजहादी के अमरितकाल में प्रवेश कर चुकी है आजहादी का ये अमरितकाल विरासत को सहजते हुए विकास के नए आयाम गड़ने का अमरितकाल है आजहादी का ये अमरितकाल देश को नई दिशा देने कामरितकाल है आजादी का ये अम्रितकाल अनंत सपनों को असंख्या कांख्याओं को पूरा करने का अम्रितकाल है इस अम्रितकाल का आवान है मुक्त मात्र भूमी को नभीन पान चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए मुक्त गीत हो रहा नवीन राग चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए और इसलिए भारत के भविश्यकों उज्वल बनाने वाली इस कार्यस्थली को भी उतना ही नवीन होना चाहिए आधुनिक होना चाहिए साथियों एक समय था है जब भारत दुनिया के सबसे समर्द और वैबवशाली राष्ट्रों में गिना जाता था भारत के नगरों से लेकर महलों तक भारत के मंदिरों से लेकर मुर्तियों तक भारत का वास्तू भारत की विशेजग्यता का उद्गोश करता था सिंदू सब्विता के नगर नियोजन से लेकर मौर्य कानिन स्तब्ब और तुपों तक चोल शासकों के बनाए भग्य मंदिरों से लेकर जलाशयों और बड़े बांधों तक भारत का कौशल विश्व भर से आने वाली यात्रियों को हैरान कर देता था लेकिन सैकडो साल की गुलामी ने हम से हमारा गौरव छीन लिया एक ऐसा भी समय आ गया जब हम दूसरे देशों में हुए निर्मान को देखकर मुग्द होने लग गए 21 वी सदी का नया भारत बुलंद होसले से बरा हुआ भारत अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है आज भारत प्राचीन कला के उस गवरोशाली धारा को एक बार फिर अपनी तरफ मोड रहा है और संसत की ये नई इमारत इस प्रयास का जीवंत प्रतीक बनी है आज नए संसत भावन को देखकर हर भारतिय गवरोशे भरा हुआ है इस भावन में दिरासद भी है वास्तु भी है इसमें कला भी है कौशल भी है इसमें संस्कृती भी है और संविधान के स्वर भी है आप देख रहे हैं कि लोग सभा का आंत्रिक हिस्सा यहां भी देखिये यहां भी देखिये राष्टिय पक्षी मोर पर आधारी थै राज सभा का आंत्रिक हिस्सा राष्टिय भूर कमल पर आधारी थै और संसत के प्रांगन में हमारा राष्टिय व्रुक्ष बर्गद भी है हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों की जो विवितता है इस देख्वन ने उन सब को समाहित किया है इसमें राजस्थान से लाए गए गरिनाईट और बल्वा पत्थर लगाए गए है ये जो लकडी का काम आप देख रहे हैं न वो महराष्टर से आई है यूपी में बदोही के कार्युगरों ने इसके लिए अपने हाथ से कालिनों को बूना है एक तरह से इस भवन के कण कण में हमें एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के दर्शन हूँ साथियों साउसत के पुराने भवन में सभी के लिए अपने कार्यों को पूरा करना कितना मुश्किल हो रहा था यह हम सभी जानते हैं टेकनोलोजी से जुड़ी समस्याएं थी बैठने की जगह से जुड़ी चुनवती थी इसलिए ही बीते डेड़ दो दसकों से यह चर्चा लगातार हो रही थी कि देश को एक नए सांसद भवन की आवशक्ता है और हमें ये भी देखना होगा कि आने वाले समय में सीटों की संख्या भढ़ेगी सांसदों की संख्या भढ़ेगी वो लोग कहां बैठते हैं और इसलिए ये समय की मांग थी कि सांसद की नई इमारत का निर्मान किया जाए और मुझे खुशी है कि भग्वे इमारत आधुनिक सुविधाओं से पूरी तरह लेशा है आप देख रहे हैं कि इस समय भी इस हॉल में सूरज का प्रकाश सीधे आ रहा है बिजिली कम से कम खर्च हो हर तरब लेटेस्ट टेकनोलोजी वाले गैजेट्स हो इन सभी का इसमें पूरा ध्यान रखा गया है साथियों आज सुबह ही मैं इस समसद भवन को बनाने वाले श्रमिकों के एक समू से मिला हूँ इस समसद भवन ने करीब साथ हजार साथ हजार स्रमिकों को रोजगार देने का भी काम किया है उन्होंने इस नई इमारत के लिए अपना पसीना बाहाया है मुझे खुशी है कि इनके स्रम को समर्पित एक डिजिटल गैलेरी भी सौंसद में बनाई गई है और विश्व में साथ ये पहली बार हुआ होगा संसत के निर्मान में अब उनका योगदान भी अमर हो गया है साथियों कोई भी एक्सपर्ट अगर पिछले नव वर्षों का आकलन करे तो पाएगा कि ये नव साल भारत में नव निर्मान के रहे हैं कि गरीब कल्यान के रहें आज हमें संसत की नई इमारत के निर्मान का गर्व है तो मुझे पिछले नव साल में गरीबों के चार करोड घर बनने का भी संतोष है आज जब हम इस भव्य इमारत को देखकर अपना सर उचा कर रहे हैं तो मुझे पिछले नव साल में बने ग्यारा करोड सोचालयों का भी संतोष है जिनोंने महिलाओं की गरीबा की रक्षा की उनका सर मुचा कर दिया आज जब हम इस संसत भवन में सुविधाओं की बात कर रहे हैं तो मुझे संतोष है कि पिछले नव साल में हमने गावों को जोड़ने के लिए चार लाग किलोमिटर से भी जादा सड़कों का निर्मान किया आज जब हम इस इको फ्रेंडली इमारत को देखकर खुश है तो मुझे संतोष है कि हमने पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए पच्चास हजार से जादा अमरुत सरोवरों का निर्मान किया है आज जब हम इस नए संसच भवन की लोग सभा और राज सभा को देखकर उत्सों मना रहे हैं तो मुझे संतोष है कि हमने देश में तीस हजार से जादा नए पंचायत भवन भी मनाए है यानि पंचायत भवन से लेकर संसच भवन तक हमारी निष्टा एक ही है हमारी प्रेणा एक रही देश का विकास, देश के लोगों का विकास साथियों आपको ध्यान होगा पंद्रा अगस को लाल कीले से मैंने कहा था यही समय है, सही समय है हर देश के इतिहास में ऐसा समय आता है जब देश की चेतना नए सिरे से जागरत होती है भारत में आजादी के 25 साल पहले, 47 के पहले 25 साल दियात कीजिए आजादी के 25 साल पहले ऐसा ही समय आया था गांदी जी के असयोग अंदोलन ने पुरे देश को एक विश्वास से भर दिया था गांदी जी ने स्वराज के संकल्प से हर भारत माशी को जोड दिया था ये वो दोर था जब हर भारतिय आजादी के लिए जी जान से जुड गया था इसका नतीजा हमने 1947 में भारत की आजादी के तौर पर देखा आजादी का ये अमरित काल भी भारत के इतिहास का ऐसा ही पड़ाव है आज से पतीस साल बाद भारत अपनी आजादी के सो वर्ष पूरे करेगा हमारे पास भी पचीस वर्ष का अमरित काल खंड है इन पचीस वर्षों में हमें मिलकर भारत को विक्षित राष्ट बनाना है लक्ष बड़ा है लक्ष कठीन भी है लेकिन हर देश्वासी को आज इसके लिए जी जान से जुटनाई है नए प्रन लेने है नए संकल्प लेने है नए गती पकड़नी है और इत्याद गवाह है कि हम भारतियों का विश्वास सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहता हमारी आजादी की लड़ाई ने दुनिया के बहुत सारे देशों में उस समय एक नई चेतना जागरत कर दी थी हमारी आजादी की लड़ाई से भारत तो आजाद हुआ ही साथ ही कई देश आजादी की राह पर चल पड़े भारत के विश्वास ने दूसरे देशों को दूसरे देशों के विश्वास को सहारा दिया था और इसलिए भारत जैसा विविद्वता से भरा देश इतनी बड़ी आबादी वाला देश इतनी सारी चुरोंतियों से लड़ने वाला देश जब एक विश्वास के साथ आगे बढ़ता है तो इससे दुनिया के अनेक देशों को प्रेरना भी मिलती है भारत की हर सफलता आने वाले दिनों में दुनिया के अलग-अलग भूभाग में अलग-अलग देशों की सफलता के रूप में प्रेरना का कारण बनने वाली है आजदी भारत तेजी से गरीबी दूर करता है तो ये कई देशों को गरीबी से बाहर आने की प्रेरना भी देता है भारत का विक्सित होने का संकल्प कई और देशों का संबल बनेगा इसलिए भारत की जिम्बेदारी और बड़ी हो जाती है और साथियों सफलता की पहली शर्थ सफलता की पहली शर्थ सफल होने का विश्वास ही होती है ये नया संसद भावन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है ये विक्सित भारत के निर्मान में हम सभी के लिए नई प्रेरना बनेगा ये संसद भावन हर भारती के कर्तब या भाव को जागरित करेगा मुझे विश्वास है इस संसद में जो जन प्रतिनिती बैठेंगे वे नई प्रेरना के साथ लोग तंत्र को नई दिशा देने का प्रेयास करेंगे हमें नेशन फर्स की भावना से आगे बढ़ना होगा हमें कर्तब्यपत को सर्वो परी रखना होगा कर्तब्यम एव कर्तब्यम और कर्तब्यम न कर्तब्यम हमें अपने व्यवार चे उदाहन प्रस्तुत करना होगा हमें निरंतर खुद में सुधार करते रहना होगा हमें अपने नए रास्ते खुद बनाने होगे अपदीवो भवा हमें खुद को खपाना होगा तपाना होगा तपसों ही परम्नास्ती तपसा बिंदते महतर हमें लोक कल्यान को ही अपना जीवन मंत्र बनाना होगा लोक हितम ममकरनियम जब सौंसत के इस नए भवन में हम अपने दाइत्वों का इमानदारी से निर्वहन करेंगे तो देश वाज़ियों को भी नई प्रेणा मिलेगे साथियों दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र को यह नई संसत एक नई उर्जा और नई मजबूति प्रदान करेंगी हमारे स्थ्रमिकों ने अपने पसीने से इस संसत भवन को इतना भव्य बना दिया है अब हम सभी संसतों का दाइत्व है कि इसे अपने समर्पन से और ज़्यादा दिव्य बनाएंगे एक राष्ट के रुप में हम सभी एक सो चालीस करोर भारतियों का संकल्प ही इस नई संसत की प्राण प्रतिष्टा है यहां होने वाला हर निणए आने वाली सद्यों को सजाने संवारने वाला है यहां होने वाला हर निणए आने वाली पीडियों को ससक्त करने वाला होगा यहां होने वाला हर निणए भारत के उजविस बविश्य का आधार बनेगा गरीब दलीद पिछडा आदिवासी दिम्यां समाज के हर वंचित परिवार के ससक्त करन का वंचितों को वरियता का रास्ता यहीं से गुजरता है इस नए संसत भवन की हर हीट हर दिवार इसका कान कान गरीब के कल्याण के लिए समर्पी था अगले पचीस वर्सों में संसत के इस नए भवन में बनने वाले नए कानून भारत को विक्सित भारत बनाएंगे इस संसत में बनने वाले कानून भारत को गरीबी से बहार निकालने में मदद करेंगे इस संसत में बनने वाले कानून देश की युवाओं के लिए महिलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करेंगे मुझे भी स्वास है समस्थ का यह नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बनेगा एक सम्रुद्य ससक्त और विक्सित भारत निती न्याय सत्य मर्यादा और कर्तव्य पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत मैं समस्त भारत वास्यों को नए संसद्भवन की फिर से बहुत बहुत बढ़ाई देता है दन्यवाद